में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Aloja 12.5 Tablet एक दवा है जिसका इस्तेमाल टाइप दो diabetes mellitus के इलाज के लिए किया जाता है। इसका उपयोग स्वस्थ आहार और रक्त शर्करा के स्तर को नियंत्रित करने के लिए नियमित व्यायाम के साथ किया जाता है। यह गुर्दे की क्षति और अंधापन जैसी मधुमेह की गंभीर जटिलताओं को रोकने में मदद करता है। Aloja 12.5 Tablet आमतौर पर तब दी जाती है जब अकेले आहार और व्यायाम या अन्य दवाएं आपके ब्लड शुगर के स्तर को नियंत्रित करने के लिए पर्याप्त साबित नहीं होती हैं। आपका डॉक्टर इसे अकेले या अन्य मधुमेह दवाओं के संयोजन में लिख सकता है। इसे भोजन के साथ अथवा बिना लिया जा सकता है। खुराक आपकी स्थिति और रक्त शर्करा के स्तर पर निर्भर करेगा, लेकिन आपको इसे अपने डॉक्टर द्वारा सलाह के अनुसार ही इस्तेमाल करना चाहिए। सबसे अधिक लाभ पाने के लिए आपको इसे नियमित रूप से प्रत्येक दिन एक ही समय पर लेना चाहिए। जब तक आपका डॉक्टर इसकी सिफारिश न करे, तब तक दवा लेना बंद न करें। इस दवा को लेते समय स्वस्थ आहार लेना और नियमित रूप से व्यायाम करना जारी रखना महत्वपूर्ण है। आपकी जीवनशैली मधुमेह को नियंत्रित करने में एक बड़ी भूमिका निभाती है। इस दवा के सबसे आम Side effects में हाइपोग्लाइसीमिया, नासोफेरिंजिटिस, ऊपरी श्वसन पथ के संक्रमण, सिरदर्द, पेट में दर्द, गैस्ट्रोओसोफेगल रिफ्लक्स रोग, दस्त, खुजली और दाने शामिल हैं। ये आमतौर पर मामूली होते हैं और समय के साथ सुधर जाते हैं। हालांकि, अगर इनमें से कोई भी दुष्प्रभाव आपको परेशान करता है तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। इस दवा को लेने से पहले अपने चिकित्सक को बताएं कि क्या आपको कभी गुर्दे की बीमारी, हृदय रोग या अग्न्याशय की समस्या हुई है। आप जो कुछ अन्य दवाएं ले रहे हैं वे इसमें हस्तक्षेप कर सकती हैं, इसलिए सुनिश्चित करें कि आपका डॉक्टर आपके द्वारा उपयोग की जा रही अन्य सभी दवाओं के बारे में जानता है। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। इस दवा को लेते समय अपने शराब का सेवन सीमित करें क्योंकि यह निम्न रक्त शर्करा के स्तर के विकास के जोखिम को बढ़ा सकता है। यह जांचने के लिए कि दवा ठीक से काम कर रही है, आपको नियमित परीक्षण जैसे कि गुर्दा समारोह और रक्त शर्करा के स्तर की आवश्यकता हो सकती है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।